नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि पिछले छः सात महीनों में दुनिया भर में डी डॉलराइजेशन का ट्रेंड बढ़ा है। मतलब दुनिया के देश व्यापार में डॉलर का इस्तेमाल कम कर रहे हैं, लोकल करेंसी में व्यापार ज़्यादा किया जा रहा है। और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान दुनिया ने देखा है कि कैसे अमेरिका ने डॉलर को एक शक्तिशाली हथियार के रूप में इस्तेमाल करके रूस के व्यापार को पूरी तरीके से नष्ट कर दिया था। लेकिन आपको बता दूं कि डी डॉलराइजेशन अब ना सिर्फ व्यापार में हो रहा है बल्कि दुनिया भर के देशों के खजानों में भी हो रहा है, क्योंकि अभी तक दुनिया के ज़्यादातर देश अपने विदेशी मुद्रा भंडार में यानी कि अपने खजाने में अमरीकी डॉलर को रखना पसंद करते थे, क्योंकि एक तो स्टेबल करेंसी है और बहुत ही ज़्यादा मजबूत और शक्तिशाली भी है। दूसरा बड़ा पॉइंट ये है कि समय के साथ इसका दाम भी बढ़ता है, यानी कि आपने जो अपने खजाने में डॉलर रखा है समय के साथ उसकी वैल्यू भी बढ़ रही है, इसीलिए इसे एक सेफ एसेट माना जाता है हर देश की सरकारों के लिए। लेकिन पिछले एक साल में हमने देखा है कि दुनिया के बड़े और शक्तिशाली देशों ने अपने खजाने में से अमेरिकी डॉलर को कम करना शुरू कर दिया है और उसे रिप्लेस किया है गोल्ड से। अब दुनिया के देश खजाने में अपने गोल्ड को रखना पसंद कर रहे हैं और इसका कारण यह है कि रूस यूक्रेन युद्ध शुरू होने से पहले रूस के पास करीबन 500 बिलियन डॉलर का विदेशी मुद्रा भंडार हुआ करता था, जिसमें अमेरिकी डॉलर भारी मात्रा में था। लेकिन जैसे ही रूस यूक्रेन युद्ध शुरू हुआ, अमेरिका ने रूस का सारा डॉलर फ्रीज कर दिया और रूस की सारी कमाई बर्बाद हो गई। इस बात से भारत ने भी सीख ली है और इसीलिए भारत ने पिछले कुछ सालों में दुनिया में सबसे ज्यादा सोना खरीदा है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने तो सोना खरीदने में रिकॉर्ड तोड़ दिया है। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख भी सकते हो। और इसी वजह से भारत का खजाना और ज्यादा स्टेबल होता जा रहा है और समय के साथ ये मजबूत भी हो रहा है। और आपको जानकर बहुत ही खुशी होगी कि भारत का खजाना ना सिर्फ मजबूत हो चुका है बल्कि बहुत तेजी से बढ़ना भी शुरू हो चुका है। पिछले कई हफ्तों से भारत का जो टोटल फॉरेक्स रिजर्व है यानी कि हमारा विदेशी मुद्रा भंडार है वो बहुत तेजी से बढ़ा है और पिछले हफ्ते तो इसने रिकॉर्ड ही तोड़ दिए। दरअसल आप स्क्रीन पर देखिए, अब से कुछ ही घंटे पहले खबर निकलकर सामने आई है जिसमें आरबीआई ने पिछले हफ्ते के भारतीय फॉरेक्स रिजर्व का डाटा रिलीज किया है, जिसमें बताया है कि पिछले हफ्ते हमारा विदेशी मुद्रा भंडार करीबन तीन दशमलव जीरो तीन बिलियन डॉलर बढ़ चुका है। भारतीय रुपए में बताऊं तो करीबन चौबीस हजार करोड़ रुपए सिर्फ एक हफ्ते में बढ़ा है और अब हमारा टोटल विदेशी मुद्रा भंडार है पाँच सौ छिहत्तर दशमलव सात छह बिलियन डॉलर। और ये इतनी बड़ी बात इसलिए है क्योंकि हमारा खजाना अभी इस लेवल पर पहुंच चुका है कि इसने सिक्स मंथ के हाई को टच कर लिया है, यानी कि पिछले छह महीनों में ये हमारे खजाने का सबसे उच्चतम स्तर है। और आप सभी को बता दूं कि ये खबर हम सभी आम लोगों से जुड़ी हुई है क्योंकि आने वाले एक साल के अंदर दुनिया भर में आर्थिक कठिनाइयां आने वाली हैं। हो सकता है भारी मंदी भी आ जाए।
ऐसे में अगर इससे निपटना है तो हमें अपना खजाना खर्च करना होगा। इसीलिए भारत का खजाना जितना ज़्यादा बढ़ेगा, भारत सरकार की मंदी और महंगाई के खिलाफ लड़ने की क्षमता उतनी ही ज़्यादा बढ़ती चली जाएगी। और इसीलिए भारत के तमाम अर्थशास्त्री और दुनिया भर के एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि भारत को आने वाले एक से लेकर डेढ़ महीने में करीबन 600 बिलियन के आंकड़े के आसपास पहुंचना पड़ेगा। अगर भारत उस आंकड़े पर पहुंच जाता है तो हम हर एक आर्थिक मंदी, हर एक महंगाई से लड़ने में पूरी तरीके से सक्षम हो जाएंगे। हालांकि भारत के खजाने पर मैं लगातार नजर बनाए हुए हूं, जैसे ही इस पर अगले हफ्ते रिपोर्ट आएगी मैं तुरंत आपको वीडियो बनाकर सूचित कर दूंगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.